Hello everyone, welcome back to my channel and इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ CFA course के बारे में। तो बेसिकली CFA course जो है ये आपके 1947 में आया था एंड इसे CFA इंस्टीट्यूट ने एस्टैब्लिश किया था। ये बेसिकली एक फाइनेंस रिलेटेड कोर्स है एंड इस कोर्स में आपको पावरी करना सिखाते हैं। पावरी का मतलब यहाँ पे ये है, पी से पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, ए से एसेट मैनेजमेंट, डब्ल्यू से वेल्थ प्लानिंग, आर से रिस्क मैनेजमेंट एंड आई से इन्वेस्टमेंट टूल यूज करना आपको सिखाते हैं। तो जैसे ही आप CFA कंप्लीट कर लेंगे तो आपको पावरी करना आ जाएगा। तो अब बात करते हैं कि भाई कि ये CFA course करने के बाद में मुझे फायदा क्या-क्या मिलेगा। तो बेसिकली मैं स्कोप्स, बेनिफिट्स एंड ऑल ये सब के बारे में बताने वाला हूँ। तो देखा जाए तो इंडिया जो है वो एक राइजिंग इकोनॉमी है। तो राइजिंग इकोनॉमी के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत किस चीज़ की होगी? मोर फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स की। एंड वो जो नीड है वो CFA पूरी कर पाएगी। ऐसे सुनने से होता है, हम लोग आजकल काफ़ी बार सुनते हैं कि भाई कि CFA, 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 तो सुनने में ऐसा लगता है कि भाई पता नहीं कि कितने सारे CFA जनरेट हो रही हैं। लेकिन अगर मैं आपको डेटा के हिसाब से बताऊं तो 2023 में ओनली 15,000 ही CFA बनी थी। तो अभी भी मार्केट में बहुत ज़्यादा CFA की नीड्स है। तो बेसिकली देखा जाए तो मार्केट में डिमांड बहुत ज़्यादा है, लेकिन सप्लाई ऑफ CFA बहुत कम है। तो अगर आप CFA करते हैं तो आपके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा रहेगी। इसके अलावा देखा जाए तो ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ इंडिया में काम कर सकते हैं, ये आप इंडिया एंड फॉरेन कंट्रीज हर जगह काम कर सकते हैं। Be it big four, financial institution, corporates, तो आपके लिए हर जगह आपके लिए अवेलेबिलिटी है। तो CFA करने से आपके साथ में, आपके पास में बहुत सारी बेनिफिट्स रहेंगे। एंड जॉब रोल्स अगर देखा जाए तो आपके पास में काफ़ी सारे ऑप्शंस है, लाइक कि आप पोर्टफोलियो मैनेजर बन सकते हैं, इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट बैंकर बन सकते हैं एंड फाइनेंशियल एडवाइजर बन सकते हैं। तो आपके पास में काफ़ी सारे ऑप्शंस है। तो आप CFA कंप्लीट कर ले तो आपके पास में बहुत सारे जॉब्स अवेलेबिलिटी रहेगी। एंड देखा जाए तो अभी मार्केट में उतने सारे CFAs नहीं है, तो अगर आप करते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ईजी रहेगा। एंड देखा जाए तो ये कोर्स सीए के मुकाबले थोड़ा सा ईजी है। तो अगर आप सीए का ऑल्टरनेटिव ढूंढ रहे हैं तो ये कोर्स आपके लिए बहुत ज़्यादा ही अच्छा रहेगा। तो अब हम लोग बात करते हैं Eligibility Criteria के बारे में कि भाई कि इस कोर्स को परस्यू करने के लिए मुझे क्या-क्या करना पड़ेगा। तो ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ेगा, आपको ग्रेजुएट होना पड़ेगा। और अगर आप ग्रेजुएट नहीं भी है तो अब एक स्पेशल कंडीशन लाया हुआ है इसमें कि लास्ट ईयर ऑफ ग्रेजुएशन में भी आप ये इसको परस्यू कर सकते हैं। इसके अलावा एक और एक स्पेशल फीचर है इसमें कि 4000 वर्क आवर्स आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी। एंड ये जो वर्क एक्सपीरियंस है ये आप कहीं से भी ले सकते हैं, like be it financial, be it finance और अदर फील्ड। तो आप कोई भी फील्ड में आप ये 4000 वर्क आवर्स आप कंप्लीट, वर्क एक्सपीरियंस कंप्लीट कर सकते हैं। एंड इसमें एक और एक ऑप्शन दिया हुआ है लाइक कि वर्क के साथ साथ आप चाहे तो एजुकेशन भी परस्यू कर सकते हैं। इसमें एक्चुअली इस हिसाब से काउंट होता है कि 1 year of higher education is equal to 1000 work experience, and अगर आप 1 ईयर ऑफ वर्क एक्सपीरियंस लेते हैं तो उसे 2000 आवर्स काउंट किया जाता है। तो आप एजुकेशन एंड वर्क को दोनों कंबाइन करके भी आप 4000 आवर्स गेन कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर में है कि आप वो 4000 वर्क एक्सपीरियंस कैसे लेंगे, by pursuing any higher higher education या फिर by doing official works. And आप उस हिसाब से आप उसको लाइक uh, कि फॉर ऑफिशियल वर्क्स आपको जैसे कि मैंने बताया कि एक साल का 2000 आवर्स काउंट होता है, तो अगर आप 2 साल भी अगर काम करते हैं तो 4000 आपका आवर्स फोर थाउजेंड आवर्स आपका कंप्लीट हो जाता है। वहीं अगर आप हायर स्टडीज़ के लिए जाते हैं तो आपको फिर चार साल पढ़ना पड़ेगा, तो उतना टाइम में तो आपका ग्रेजुएशन ही कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारे तीन कंडीशन है जिसको अगर आप फॉलो कर लेते हैं तो आप एलिजिबल हो सकेंगे। इसके अलावा एक स्पेशल कंडीशन ये है कि आपके पास में एक इंटरनेशनल वैलिड पासपोर्ट होना ज़रूरी है। हालांकि जब आप एनरोल कर रहे हैं आपके पास में तब पासपोर्ट नहीं हो तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जब आप एग्ज़ाम देने वाले हैं तब आपके पास में एक वैलिड इंटरनेशनल पासपोर्ट होना ज़रूरी है। तो ये चार कंडीशंस है, मतलब कि एक तो मैंडेटरी है भाई कि पासपोर्ट होना ही पड़ेगा, एंड बाकी तीन में से आप देख लीजिए कि आप कौन सा फुलफिल कर रहे हैं, कि आप ग्रेजुएट है या फिर फाइनल ईयर ऑफ ग्रेजुएशन में, या तो four thousand work hour, four thousand work experience आप कंप्लीट कर रखे हैं कि नहीं कर रखे हैं। तो बेसिकली यही Eligibility Criteria है। एंड अब हम लोग बात करते हैं Fees के बारे में कि भाई कि Fees कितनी लगेगी CFA course में। तो बेसिकली देखा जाए तो Fees इस तरीका से है कि जब आप फर्स्ट टाइम आप जब एनरोलमेंट करवा रहे होते हैं तो उस समय आपको थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी डॉलर पे करना पड़ता है। ये आपको सिर्फ CFA का लेवल वन के लिए ही पे करना पड़ता है and level two and level three में ये पे नहीं होता आपका। इसके बाद में एग्जाम Fees आपकी पे होगी नाइन हंड्रेड डॉलर की। ये जो नाइन हंड्रेड डॉलर है ये लेवल वन, टू एंड थ्री दोनों में ही पेमेंट, तीनों में ही पेमेंट होगी। तो देखा जाए तो टोटल ट्वेल्व हंड्रेड एंड फिफ्टी डॉलर का आपका एक्सपेंडिचर है इन लेवल वन। एंड हालांकि अगर देखा जाए तो ये अर्ली बर्ड के लिए है, और अगर आप रेगुलर रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो आपका जो चार्जेस होगा वो होगा आपका फिफ्टीन हंड्रेड एंड फिफ्टी डॉलर, तो बेसिकली तीन सौ डॉलर ज़्यादा लगेगा। एंड uh, देखा जाए तो इसमें एक स्पेशल चीज़ ये है कि अगर आप स्कॉलरशिप ले ले तो ये जो Fees है वो ड्रास्टिकली रिड्यूस हो जाएगी। लाइक ये स्कॉलरशिप लेने के बाद में आपका जो लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री का जो एक्सपेंडिचर है वो तीन सौ से चार सौ डॉलर तक आ सकता है पर एग्जाम का मैं बात कर रहा हूँ, इन टोटल नहीं। लाइक लेवल वन जो है वो three hundred to four hundred dollar आ सकता है। तो स्कॉलरशिप का जो टॉपिक है वो काफ़ी बड़ा है, तो मैं उसको इस वीडियो में मैं कवर नहीं कर रहा हूँ, मैं उसके लिए सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा नीचे में, तो आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं, या फिर मैं अपने चैनल में बना रखूंगा तो आप चाहे तो प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं CFA से रिलेटेड या कोर्सेज से रिलेटेड, या तो ऊपर आई बटन दिख रहा होगा आपको, तो आई बटन में आप क्लिक करके आप देख सकते हैं कि भाई कि CFA से रिलेटेड स्कॉलरशिप क्या है। तो वो स्कॉलरशिप के बारे में मैं सेपरेट वीडियो में मैं बता दूंगा। तो करेंटली देखा जाए तो Fees आपके अप्रॉक्सीमेटली टू टू थ्री लाख लगेगी विदाउट स्कॉलरशिप। और अब बात करते हैं कि ये कोर्स में पढ़ाई क्या करना पड़ेगी, मतलब कि कोर्स ओवरव्यू के बारे में डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। तो कोर्स ओवरव्यू के हिसाब से देखा जाए तो इसमें तीन पड़ा हुआ है, level one, level two, level three simple. And इसके अलावा इसमें सब्जेक्ट्स देखा जाए तो दस सब्जेक्ट्स होती है। तो ये जो दस सब्जेक्ट्स है वो तीनों लेवल पे ही रहती है, मतलब कि सेम ही सब्जेक्ट्स तीनों लेवल में, लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री। तो देखा जाए तो भाई कि ये इकलौता ऐसा कोर्स होगा जहाँ पे तीनों लेवल में सेम ही सब्जेक्ट्स पढ़नी पड़ती है।
बट डिफरेंस क्या है कि वेटेजेस अलग अलग रहती है। लाइक कि अगर देखा जाए तो लेवल वन में जैसे कि जो दस सब्जेक्ट है उसमें अगर पहला जो सब्जेक्ट है उसमें अगर वेटेज है फाइव टू टेन मार्क्स का, तो सेकंड लेवल में उसका वेटेज चेंज हो जाएगा, थर्ड लेवल में उसका वेटेज चेंज हो जाएगा। तो वेटेज जो है वो हर सब्जेक्ट का अलग अलग लेवल में चेंज होती रहती है। एंड सब्जेक्ट्स का मैं बात करूँ तो इसमें जो दस सब्जेक्ट्स है वो ये सारे ये सारे सब्जेक्ट्स है। तो पहला जो सब्जेक्ट है वो हो गया आपका एथिकल एंड प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स, इसमें आपको वर्क प्लेस एथिक्स के बारे में बताई जाएगी। एंड दूसरा जो सब्जेक्ट है वो है इक्विटी इन्वेस्टमेंट, जिसके जिसमें आपको स्टॉक मार्केट के बारे में बताया जाएगा। फिर थर्ड सब्जेक्ट हो गया आपका क्वांटिटेटिव मेथड्स, जिसमें आपको कैलकुलेशंस एंड स्टैटिस्टिक्स ये सब के बारे में समझाया जाएगा। फिर फोर्थ सब्जेक्ट है आपका फिक्स्ड इनकम, जिसमें आपको बॉन्ड, डिबेंचर्स एंड ऑल ये सब के बारे में बताया जाएगा। फिर फिफ्थ है आपका इकोनॉमिक्स, जिसमें आपको माइक्रो एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में बताया जाएगा। फिर सिक्स्थ है आपका डेरिवेटिव्स, जिसमें डेरिवेटिव मार्केट के बारे में आपको बताया जाएगा। फिर सेवेंथ है आपका फाइनेंशियल रिपोर्टिंग एनालिसिस, जो कि बेसिकली अकाउंटिंग से रिलेटेड है। फिर एट्थ सब्जेक्ट है आपका ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट्स, जिसमें आपको various type of investment opportunities के बारे में बताया जाएगा। नाइन्थ सब्जेक्ट है आपका कॉर्पोरेट फाइनेंस, जहाँ पे corporate funding, investment decision, capital structure ये सब के बारे में आपको बताया जाएगा। एंड लास्ट सब्जेक्ट है portfolio management and wealth planning, जहाँ पे आपको पोर्टफोलियो कैसे मैनेज करना होता है ये सब के बारे में आपको बताया जाएगा। अब बात करते हैं टाइम duration के बारे में कि भाई कि CFA करने में कितना टाइम लगेगा। तो नॉर्मली जो एवरेज देखा जाए तो स्टूडेंट्स लोग को करीब करीब ढाई से तीन साल या करीब करीब चार साल भी लग जाती है कोर्स करने के लिए। हालांकि अगर आप बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट है, मिनिमम टू मिनिमम पीरियड में अगर आप कंप्लीट कर सकते हैं तो मिनिमम पीरियड है इसको कंप्लीट करने का एटीन मंथ्स, जो कि नॉर्मली कोई कर नहीं पाता है। तो इसलिए ऑन एन एवरेज ढाई से चार साल तक वो एक्सटेंड हो जाता है। एंड इसमें देखा जाए तो भाई कि एग्जाम फ्रीक्वेंसी क्या है वो तीनों लेवल के लिए अलग अलग रहता है। तो जो लेवल वन जो है वो साल में आप चार बार एग्जाम दे सकते हैं। तो चार बार किस हिसाब से कि एक बार होता है आपका फरवरी में, दूसरा होता है आपका मई में, तीसरा होता है आपका अगस्त में एंड चौथा जो होता है वो नवंबर में होता है। लेवल टू जो है उसका साल भर में फ्रीक्वेंसी है तीन बार का। तो ये किस हिसाब से हो सकता है? ये इस हिसाब से है कि आप मई में एग्जाम दे सकते हैं, अगस्त में दे सकते हैं, नवंबर में दे सकते हैं। एंड जो लेवल थ्री जो है वो आप साल में दो बार ही दे सकते हैं। एंड वो क्या है, वो है आपका एक फरवरी एंड दूसरा अगस्त। तो तीनों एग्जाम की जो फ्रीक्वेंसीज है वो अलग अलग है आपकी एंड आपको ऑन एन एवरेज तीन से चार साल लग सकता है and minimum to minimum eighteen months लग सकता है। तो अब आप मुझसे पूछेंगे कि भाई कि मैं इतना ज़्यादा पैसा क्यों खर्चा करूं, इतना ज़्यादा पढ़ाई क्यों करूं, क्या फ़ायदा होगा मुझे इतना पढ़ के। तो बात करते हैं सैलरी के बारे में। तो इसमें देखा जाए तो अलग अलग लेवल्स के हिसाब से अलग अलग सैलरी पैकेजेस है। अगर आपने लेवल वन क्लियर कर लिया तो आपको रफली around four to six lakh per annum basis पे आपको सैलरी मिल सकता है। लेवल टू आपने क्लियर कर लिया तो आपको फाइव टू सेवन लाख के बीच में आपको सैलरी मिल सकता है। लेवल थ्री अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो सेवन टू नाइन लैक्स के बीच में आपको सैलरी मिल सकता है पर एनम बेसिस पे। इसके अलावा अगर आप CFA चार्टर होल्डर है तो आपको फिफ्टीन टू ट्वेंटी लाख भी सैलरी मिल सकता है पर एनम बेसिस पे। हालांकि देखा जाए तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई कि मैं लेवल थ्री क्लियर कर लिया तो मैं CFA चार्टर होल्डर बन गया क्या? नहीं, बिल्कुल वैसा नहीं होता है। लेवल थ्री क्लियर करने के साथ साथ आपको four thousand hours of work experience भी चाहिए एंड वो स्पेसिफिकली फाइनेंस फाइनेंस फील्ड से रिलेटेड ही होना चाहिए।
जो कि आपको 3 इयर्स ऑफ मिनिमम एक्सपीरियंस चाहिएगा ही। तो ये जो 4000 वर्क एक्सपीरियंस है ये फाइनेंस रिलेटेड है, इसको आप Eligibility Criteria के साथ में कंफ्यूज मत करिएगा। Eligibility Criteria मैंने, मैंने, अ, मैं जो मैंने आपको वर्क एक्सपीरियंस बताया था वो फाइनेंस रिलेटेड भी हो सकता था एंड वो किसी और फील्ड के लिए भी हो सकता था। लेकिन आप जब CFA चार्टर होल्डर के लिए आप जा रहे हैं तो इसमें ये जो 4000 आवर्स ऑफ वर्क एक्सपीरियंस जो है वो आपके फाइनेंस रिलेटेड फील्ड ही होना चाहिए, उसके अलावा और कोई दूसरा अलाउड नहीं है। एंड ये आपका मिनिमम 3 इयर्स पीरियड में ही आपका काउंट होगा। तो इसमें लेवल 1 2 3 के हिसाब से भी आपके लिए सैलरी है एंड प्लस इसके बाद में अगर चार्टर होल्डर है तो आपको सबसे ज़्यादा सैलरी मिलेगा। हालांकि ये अल्टीमेटली आपके स्किल के ऊपर में डिपेंड करता है, अगर आपका स्किल्स बहुत ज़्यादा अच्छा है तो आप ज़्यादा हायर एंड में आपको सैलरी मिल सकता है एंड अगर आपका स्किल्स उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है तो आपको लोअर एंड में ही खुद को सेटिस्फाई करना पड़ेगा। तो अब आप सोच रहे होंगे कि भाई कि ये जो कोर्स है क्या ये मेरे लिए है, क्या मैं ये एग्जाम क्लियर कर पाऊंगा? तो बात करते हैं Passing rate के बारे में। तो इसमें देखा जाए तो जो लेवल 1 है उसमें अप्रॉक्सीमेटली 41% बच्चे पास हो जाते हैं, लेवल 2 में 45% बच्चे पास हो जाते हैं, लेवल 3 में 52% बच्चे पास हो जाते हैं। तो देखा जाए तो हर लेवल में करीब करीब 2 में से एक बच्चा पास हो जा रहा है, तो आपके लिए 50-50% प्रोबेबिलिटी है पास होने का। एंड हर एक लेवल के हिसाब से ऐसा है कि अगर आप कोई भी लेवल क्लियर करते हैं तो आपके लिए आपके, आपके पास में जॉब अवेलेबिलिटी है। तो एज कंपेयर टू सीए, जैसे कि नॉर्मली क्या होता है कि भाई कि सीए में जब भी कोई एग्जाम दे रहा होता है तो वो बहुत ज़्यादा फंस जाता है एंड 100 में से 2-3 बच्चे ही होते हैं जो क्लियर कर पाते हैं कंप्लीट सीए। एंड यहाँ पे CFA में देखा जाए तो हर 2 में से एक बच्चा क्लियर कर रहा है CFA. तो इसमें ऐसा कुछ नहीं होगा कि अगर आप ज्वाइन करते तो आप फंस ही जाएंगे, थोड़ा सा आप एफर्ट देंगे तो आपके 3 से 4 साल में आपका CFA क्लियर हो जाएगा आसानी से। एंड, uh, देखा जाए तो इसमें, uh, पास मार्क्स, ये पास मार्क्स का सिस्टम नहीं होता, मार्क्स का पैटर्न नहीं है, इसमें परसेंटाइल का सिस्टम होता है। तो सबसे ज़्यादा सेफ परसेंटाइल इसमें 65 टू 70 का रेंज है। तो अगर आप 65 टू 70 परसेंटाइल आप ला रहे हैं तो आप मान सकते हैं कि हाँ कि आपका हाई चांसेस है पास होने का। तो इसमें जो डिफिकल्टी लेवल देखा जाए तो ये बहुत मॉडरेट लेवल पे है, तो आप ये एग्जाम इजीली परस्यू कर सकते हैं। एंड आप टेंशन मत लीजिए कि भाई कि ये एग्जाम अगर मैं लूँ तो कहीं मैं सीए के तरह ना फंस जाऊँ कि भाई कि अब तो मैं कुछ आगे बढ़ने लायक ही नहीं बचा और ना मैं पीछे जा सकता। ऐसा कुछ नहीं है, आप आराम से इसको परस्यू कर सकते हैं। एंड परस्यू करने के साथ साथ आपको ये अश्योरेंस भी है कि अगर आप थोड़ा सा एफर्ट देते हैं इसमें तो आप क्लियर भी कर सकते हैं, CFA चार्टर होल्डर भी बन सकते हैं। एंड अब हम लोग बात करते हैं एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो देखा जाए तो एग्जाम पैटर्न इस तरीके से है कि लेवल 1 जो है, लेवल 1 में आपका एमसीक्यूज है, लेवल 2 जो है वो भी एमसीक्यूज है, लेकिन वो थोड़ा ज़्यादा टफ है क्योंकि ये केस स्टडीज बेस्ड एमसीक्यूज रहती है इसमें। एंड लेवल 3 जो है उसमें आपका एमसीक्यूज भी है एंड इसके साथ साथ सब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चंस भी आती है, लाइक कि आपको एसेस टाइप क्वेश्चंस आपको लिखने पड़ेगी। तो तीनों लेवल्स के लिए डिफिकल्टी लेवल अलग अलग रहती है एंड जो पैटर्न है वो भी अलग अलग रहता है। हालांकि ये चीज़ है कि सारे के सारे जो एग्जाम्स है वो आपके ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम्स है एंड इसके लिए आपको कोई फॉरेन कंट्रीज में आपको ट्रैवल नहीं करना पड़ेगा। आप इंडिया में रह के ही आप एग्जाम दे सकते हैं। अलग अलग सेंटर्स होते हैं तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं कि कौन से सेंटर में एग्जाम हो रहा है, तो आप उस सेंटर में जाके आप एग्जाम दे सकते हैं। और अगर आपको ये कोर्स को परस्यू करना है, इसके लिए अगर आपको COACHING की रिक्वायरमेंट है तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने COACHING का डिटेल्स दे रखा है। एंड और अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा तो आप प्लीज़ इसे लाइक करिएगा एंड कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये वीडियो। सब्सक्राइब करिएगा चैनल को ताकि आपको इसी तरीके का और वीडियोस आपको देखने को मिले एंड शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स लोग के साथ में जिन्हें करियर गाइडेंस के सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट है।